Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube चैनल जिसका नाम है Vikas31Tech। तो फ्रेंड्स, आज हम बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो के बारे में बात करने वाले हैं। जैसा कि आपको पता है कि आपको passport size photo की ज़रूरत आजकल हर किसी को पड़ती है, चाहे आपको कोई गवर्नमेंट आईडी बनानी हो या फिर आपको और कोई भी काम करवाना हो तो आपको passport size photo की ज़रूरत पड़ती है, जिसके लिए आपको शॉप पे जाना पड़ता है और आपका काफ़ी ज़्यादा टाइम वेस्ट होता है। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि आप अपने मोबाइल फ़ोन से ही अपनी passport size photo को कैसे बना सकते हैं। बहुत ही आसान तरीका मैं आपको सिखाऊंगा, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो इसे प्लीज़ सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लें ताकि आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। तो हमें passport size photo बनाने के लिए सबसे पहले प्ले स्टोर के अंदर जाना है और एक एप्लीकेशन को डाउनलोड करना पड़ेगा। तो हम पहले प्ले स्टोर के अंदर चलते हैं और यहाँ पे हमें सर्च बार में टाइप करना है passport photo मेकर और एंटर कर देना है, इसको सर्च करना है हमें। और इसमें आपको काफ़ी सारे यहाँ पे देख सकते हैं, काफ़ी सारे एप्लीकेशंस आपको मिलेंगी। तो आपको इस वाले आइकन पे, जो ये मैन वाली है, इस वाले आइकन पे, इस वाली एप्लीकेशन को क्लिक करके इसे इंस्टॉल कर लेना है अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर। मैंने इसे इंस्टॉल किया हुआ है। तो अब हम यहाँ से ओपन पे क्लिक करेंगे, इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे अपने मोबाइल फ़ोन में। ये कुछ इस तरीके से आपसे परमिशन मांगेगा, तो आपको अलो कर देना है। ठीक है, यहाँ पे आपको ये स्टार्ट का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, आपको इस स्टार्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपसे ये सिलेक्ट टाइप पूछेगा, इस पे क्लिक करेंगे और यहाँ से आपसे ये पूछ रहा है आप किस तरह की फ़ोटो बनाना चाहते हैं, पासपोर्ट, वीज़ा या कस्टम साइज़। तो हमें यहाँ पे passport size photo बनानी है। कस्टम साइज़ का मतलब है कि हम अपने तरीके से अपने अकॉर्डिंग साइज़ रख सकते हैं उसका। जैसे अगर मैं कस्टम पे क्लिक करूँ तो यहाँ पे हम डायमेंशंस डाल सकते हैं। ठीक है, तो अभी हमें passport size photo बनानी है तो मैं इस पासपोर्ट पे क्लिक करूँगा इसके ऊपर। उसके बाद यहाँ से कंट्री सेलेक्ट करनी है, आपकी जो भी कंट्री हो वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो मैं यहाँ से इंडिया सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ से हमने कंट्री सेलेक्ट कर ली। उसके बाद यहाँ पे सिलेक्ट फ़ोटो का एक ऑप्शन है, हमें इसके ऊपर क्लिक करना है। और यहाँ से हम चाहें तो फ़ोटो क्लिक कर सकते हैं या फिर हमारी गैलरी में कोई फ़ोटो है तो हम उसे यूज़ कर सकते हैं। तो मैं यहाँ से जल्दी से एक फ़ोटो इसमें अपलोड कर देता हूँ गैलरी पे क्लिक करके।
तो मैंने एक फ़ोटो यहाँ पे इंसर्ट कर दी है, ठीक है। उसके बाद हम चाहें तो यहाँ से लेफ़्ट राइट, इस लेफ़्ट पे क्लिक करेंगे तो ये लेफ़्ट में चलेगी, राइट पे क्लिक करेंगे तो ये राइट में हो जाएगी। तो हॉरिजॉन्टल वर्टिकल आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। उसके बाद हमें ऊपर ये डन का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, हमें इस डन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे टिल्ट इमेज का एक ऑप्शन आता है, अगर हम चाहें, अगर आपकी फ़ोटो टेढ़ी है तो आप उसे सीधा कर सकते हैं, यहाँ से पकड़ के इसे कम ज़्यादा करके, ठीक है। तो ये मेरी फ़ोटो बिल्कुल सीधी है तो मैं इसको ऐसे ही रहने दूंगा और इस पर डन पे क्लिक कर दूंगा। डन पे क्लिक करने के बाद अभी हमसे कह रहा है कि इमेज को क्रॉप करें, ठीक है। तो मैं यहाँ से क्रॉप करने के लिए इसको पूरा साइज कर लेता हूँ यहाँ पे, ठीक है, इतनी ये क्रॉप करने के लिए बोल रहा है हमें। उसके बाद यहाँ पे डन पे क्लिक कर देना है। हेड आएगी, इसको हमें क्रॉस कर देना है, यहाँ से कैंसिल कर देंगे इसे। उसके बाद हमारे सामने ये स्क्रीन आ जाएगी। अब हमें यहाँ पे नीचे ऑप्शन मिल रहे हैं बीजी चेंजर का, तो हम अगर इसका बैकग्राउंड चेंज करना चाहें तो इस पर क्लिक करना है हमें। उसके बाद हमें एडिट पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आप एडिट पे हमने जैसे ही क्लिक किया तो इस तरीके की स्क्रीन आ गई। तो यहाँ पे ये इरेज का ऑप्शन आ रहा है, तो यहाँ से आप जो भी यहाँ से हटाना चाहें इस तरीके से यहाँ से हटा सकते हैं, ठीक है। यहाँ से जूम कर सकते हैं इसे, ठीक है। उसके बाद हमें ये बैक कर देना है, यस कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे नीचे बीजी कलर का एक ऑप्शन आता है, तो बैकग्राउंड कलर अगर आप चेंज करना चाहें तो यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं, ठीक है। इस तरीके से जो आप कलर रखना चाहें वो यहाँ से रख सकते हैं। मैं वाइट ही कलर रखता हूँ इसका, ठीक है। डन कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे बॉर्डर का ऑप्शन है, बॉर्डर पे क्लिक करेंगे। यहाँ से आप बॉर्डर लगा सकते हैं अगर लगाना चाहें तो, इससे पकड़ के कम ज़्यादा कर सकते हैं आप बॉर्डर को, ठीक है। जितना बॉर्डर आप लगाना चाहें वो यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ पे वाइट ही रखता हूँ अभी, ठीक है, कोई बॉर्डर नहीं लगा रहा। या ले लेते हैं हल्का सा ब्लैक बॉर्डर ले लेते हैं। यहाँ पे मैं इसको लाइट रखता हूँ। इसके बाद यहाँ पे नीचे आपको इफेक्ट्स का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, ठीक है, इस पर क्लिक करना है और यहाँ से आप ब्राइटनेस, कॉन्ट्रास्ट, सैचुरेशन, एक्सपोजर ये सब चेंज कर सकते हैं। जैसे ब्राइटनेस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से पकड़ के आप इसे कम ज़्यादा कर सकते हैं, ठीक है। ऐसी कॉन्ट्रास्ट है, आप यहाँ से पकड़ के इसे कम ज़्यादा कर सकते हैं। ऐसे ही सैचुरेशन है, ठीक है, ऐसे ही एक्सपोजर है, तो जो आप चाहें यहाँ से अपनी फ़ोटो के अंदर वो चेंज कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको डन कर देना है।
तो अभी मैं इसे बैक कर देता हूँ जैसा था, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे ऊपर डन पे क्लिक कर देना है। डन पे हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये कुछ इस तरीके की स्क्रीन हमारे सामने आएगी। उसके बाद यहाँ पे कॉपीज़ लिखा आ रहा है, हमें इस कॉपीज़ वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ से आप देख सकते हैं हमें काफ़ी सारे साइजेस यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, जैसे ए सेवन शीट का साइज़ है ये, ए सिक्स का है, ए फाइव का है, ए फोर का है, ठीक है। तो हम ए फोर वाला सिलेक्ट करेंगे, ठीक है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी सारी ए फोर साइज़ की आपकी कॉपी बन गई है और ये हल्का हल्का हमने ब्लैक बॉर्डर दिया है इसमें, ठीक है, ब्लैक कलर का। उसके बाद यहाँ से आप प्रीव्यू भी कर सकते हैं और सेव भी कर सकते हैं। प्रीव्यू में तो ये इसी तरीके से दिखाई दे रहा है, ठीक है। हमें सेव पे क्लिक करना है। ये ऐड चलेगी एक, ठीक है, उसे चलने देना है और फिर बाद में इसे क्रॉस कर देना है। तो ये इस तरीके से ये यहाँ पे इसे भी कैंसिल कर देना है और ये हमारे फ़ोन के अंदर image save to gallery, gallery के अंदर ये इमेज सेव हो गई है। हम चाहें तो इसे चेक भी कर सकते हैं, मैं आपको दिखा भी देता हूँ। बैक आएंगे और गैलरी के अंदर चलते हैं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पे आपके सामने ये फोल्डर बन जाएगा गैलरी के अंदर। आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और इस तरीके से आपकी passport size photo आप अपने मोबाइल फ़ोन से बहुत ही आसानी से बना सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, आपने देखा कि आप किस तरीके से घर बैठे बैठे ही अपने मोबाइल फ़ोन से passport size photo बना सकते हैं। अगर आपको फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है, कोई भी क्वेश्चन है आपके माइंड के अंदर, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.